I welcome you all my dear student to my channel Ingenious study. आज हम पढ़ने वाले हैं 4.4 The Unsinkable Ship, class 8 की जो महाराष्ट्र बोर्ड की बुक है my English book, उसका ये चैप्टर स्टूडेंट। आज हम पढ़ने वाले हैं जितने भी वार्मिंग अप और चिट चैट में जो क्वेश्चन दिए हैं उसके आंसर। ठीक है, देख लेते हैं एक एक क्वेश्चन को मैं पढ़ के उसका मीनिंग बताऊंगा और ये सारी चीज़ की जाएगी हिंदी में। ओके, तो देख लेते हैं चिट चैट के क्या क्वेश्चन है। देखो चिट चैट का पहला क्वेश्चन क्या दिया है स्टूडेंट, थोड़ा सा मैं इसको ऐसे लिख लेता हूँ। ठीक है, have you heard और रीड अबाउट नेचुरल कैलामिटी। कैलामिटी का मतलब होता है आपदा, मुसीबत, जैसे कि तूफान आ जाते, बाढ़ आ जाती, भूकंप आ जाते, ज्वालामुखी फटने लगती। ठीक है स्टूडेंट, तो इस टाइप की जो घटनाएं होती इसी को बोलते हैं नेचुरल कैलामिटी, मतलब प्राकृतिक आपदाएं। ठीक है, तो क्या बोला है, क्या आपने इसके बारे में कभी सुना है या पढ़ा है स्टूडेंट? तो आंसर है इसका yes, I have heard a lot. हाँ, मैंने बहुत ज़्यादा सुना है about it in newspapers and TV. थोड़ा सा इसको आप सुधार सकते हैं। देखो आप क्या करना, हर्ड और यहाँ ऑब्लिक करके रीड लिख देना स्टूडेंट। क्या कर देना, रीड, तो आंसर बहुत अच्छा हो जाएगा। यस I have heard और read a lot about it, it मतलब इस कैलामिटी के बारे में, in newspapers and TV. Okay, second question क्या student, what are the different possibilities in a long journey. जो लंबी यात्राएं होती हैं, हम लंबी यात्राएं जो करते हैं लॉन्ग जर्नी, उसमें क्या क्या अलग अलग पॉसिबिलिटीज होती है स्टूडेंट, है ना। आंसर देखो, डैमेज रोड्स, ये एक पॉसिबिलिटी है, है ना, कि बहुत लंबी यात्रा करेंगे तो आपको संभवतः आपको डैमेज रोड मिल जाएगी, ट्रैफिक मिल, ट्रैफिक जैम्स होते हैं, हाई स्पीड व्हीकल्स आपको मिलते हैं, है ना, चांसेस ऑफ एक्सीडेंट्स, है ना, are the different possibilities in a long journey. तो लंबी यात्रा में ये सब सारी चीज़ें होती है, है ना। आगे देख लेते हैं स्टूडेंट क्या है थर्ड क्वेश्चन स्टूडेंट। ठीक है, इसको भी थोड़ा मैं ऐसे लिख देता हूँ। ओके, थर्ड क्वेश्चन क्या बोल रहा है, third question, do you know the sea voyage. Voyage का मतलब होता है समुद्री यात्रा, यानी समुद्र की जो यात्रा होती है, जल यात्रा को वोयाज बोलते हैं। तो समुद्री जल यात्राओं के बारे में आप जानते हैं? यस, आंसर देखो, yes I know it, I know it means a journey to some distant places. इसका मतलब है ऐसी जर्नी जो बहुत दूर के प्लेसेस में होने वाली है ना। समुद्र से जो यात्राएं होती कई महीने महीनों तक चलती स्टूडेंट। ठीक है, बहुत लंबी यात्रा जब हम हमें करना होता है लंबे समय के लिए, है ना, लंबे समय के लिए भी और लंबी डिस्टेंस के लिए। ठीक है, तो डिस्टेंस प्लेसेस, दूर के स्थानों, दूरस्थ स्थानों के लिए यात्रा की जाती है, है ना। How is the journey is the sea different from the other. जो समुद्री यात्रा होती बाकी दूसरी यात्राओं से कैसे भिन्न होती, अलग होती है ना। आंसर देखो, journey, the journey in the sea is always stress free. जब आप समुद्र में यात्रा करते हैं तो स्ट्रेस फ्री होती है, मतलब वहां पर कोई शोर नहीं होता, कोई नॉइस नहीं होता, है ना, कंफर्टेबल होती है, कोई धचके नहीं लग रहे, कोई गड्ढे नहीं आ रहे हैं, ठीक है ना, कंफर्टेबल होती है, ट्रैफिक फ्री होती है, है ना।
And without risk of accident, बहुत ही कम रिस्क, रिस्क होती है एक्सीडेंट की स्टूडेंट, है ना, क्योंकि ट्रैफिक नहीं, किसी से जहाज टकराने नहीं वाला है ना, बहुत ही कम केस में आप देखते होंगे, जैसे टाइटैनिक के केस में हमने इस चैप्टर में पढ़ा। But it can be more dangerous, ये बहुत ज़्यादा डेंजरस भी हो सकती है if worst situation occurs. जब बहुत बुरी सिचुएशन आती है तो ये चीज़ बहुत डेंजरस भी हो सकती है, जैसा टाइटैनिक शिप के साथ हुआ था स्टूडेंट, ठीक है। चिट चैट का फिफ्थ क्वेश्चन क्या कह रहा है, why should we have, why should we have alternatives in the journey. यात्राओं के थ्रू हमें अल्टरनेटिव रखना चाहिए, मतलब एक चीज़, एक दो ऑप्शन रहने चाहिए, है ना। तो इसका आंसर देखो, we should always have alternatives in the journey in case of any fault in the first vehicle. अगर हमने कोई एक तरीका यात्रा करने का चुना हुआ है, बाइक से जाना है या कार से जाना है, जो भी, अगर एक व्हीकल में कोई फॉल्ट आ गया, दिक्कत आ गई, तो हमारे पास दूसरा ऑप्शन हमेशा होना चाहिए। हमारी बाइक खराब होगी तो ब-, बस का ऑप्शन होना चाहिए, ट्रेन, ट्रेन बस बंद है तो ट्रेन का ऑप्शन होना चाहिए। ऐसे हमेशा एक कुछ ना कुछ ऑप्शन होने चाहिए। देखो अगला क्वेश्चन क्या है, हम्म, read the lines given below, है ना, कुछ लाइन्स है उन्हें पढ़ना है, ठीक है। Imagine yourself in the situation, और आ, आ, खुद को इस सिचुएशन में रखना है जो नीचे दिया हुआ है, है ना। और ये जो क्वेश्चन है उनके आंसर लिखना है, है ना। And answer the questions based on your imagination, अपनी इमेजिनेशन के हिसाब से आप, आपको आंसर देना है, ठीक है। तो क्या दिया सिचुएशन क्या है, देखो यहाँ से यहाँ तक सिचुएशन देख लेते हैं जो कुछ दी हुई है। After the game practice my friend and I were hungry, एक गेम की प्रैक्टिस हो रही थी तो मैं और मेरा फ्रेंड हंग्री थे, हम, हमें भूख लग गई थी। तो we decided to go to a snacks outlet, हमने बाहर जाने का सोचा कि हम कुछ स्नैक्स ले ले, है ना, कुछ नाश्ता ले ले। On the third floor in a huge story, storied mall, एक बहुत सारी बिल्डिंग, अ, स्टोरी का मॉल था, बहुमंजिला इमारत थी, एक मॉल थी, तो उसके थर्ड फ्लोर पे हम चले गए, है ना, नाश्ता करने के लिए। ऑन the way, और रास्ते पर, just as we paid our bill, जैसे ही हमने अपना बिल पे किया, and were about to leave, और हमने ये सब नाश्ता लेके वापस आने ही वाले थे, है ना, there was a ear shattering blast, यानी कानों को दहला देने वाला एकदम, है ना, सुन्न कर देने वाला ब्लास्ट हुआ। A loud explosion on the first floor, और पहले ही फ्लोर पे, हम तो लगभग बाहर ही निकल गए थे, है ना, इतना बड़ा धमाका हुआ उस टाइम। तो अब इस इमेज सिचुएशन को खुद अपने आप को इस सिचुएशन में रखना, इस कंडीशन में, और इमेजिन करना है, और इन सवालों के आपको आंसर देने हैं स्टूडेंट। पहला क्वेश्चन क्या, what was your first reaction, आपका पहला रिएक्शन क्या था, ठीक है। तो देखो क्या था पहला रिएक्शन, सब लिख के रखा है मैंने आप लोग के लिए, ये देखिए फर्स्ट क्वेश्चन सेकंड क्वेश्चन का आंसर, ठीक है स्टूडेंट। ओके, देखो क्या है, What was your first reaction? Reaction answer. At the first reaction, I was very shocked and ran to the exit door. मैं बहुत ज़्यादा शॉक्ड था और क्या हुआ, मैंने बिल पे किया और क्या हुआ कि मैं एग्जिट डोर की तरफ भागने लगा, ठीक है ना। How did the public panic, public किस तरह से मतलब दिक्कतें झेल रही थी, है ना।
When people heard the ear shattering blast they started yelling. जब उन्होंने सुना, इस कानों को सुन कर देने वाला इस धमाके की आवाज़ को सुनी, they started yelling, उन्होंने येल मतलब चिल्लाने लग गए, वो चीखने लग गए, फॉर हेल्प, सहायता के लिए, and trying to find the exit door, और एग्जिट डोर को ढूँढने की कोशिश करने लगे। ठीक है, अगला क्वेश्चन क्या है? ये फर्स्ट और सेकंड हो गए, राइट मार्क लगा दिया मैंने। थर्ड क्वेश्चन देखो क्या है, What did some alert sensible people do. जो अलर्ट और सेंसिबल पीपल है, अच्छे पीपल लोग हैं जो, उन्होंने क्या किया? आंसर देखो, they try to rescue the children. Rescue मतलब बचाकर निकालना किसी मुसीबत से किसी को, है ना। तो जो अच्छे जो पीपल थे अलर्ट और सेंसिबल, है ना, तो they try to rescue the children, women and old people very fast. जितने भी बच्चे थे, जितनी महिलाएँ थे और जो ओल्ड पीपल थे, उन्हें बहुत जल्दी वहाँ से निकालने की कोशिश की उन्होंने। What was the damage and danger, क्या डैमेज था और क्या डेंजर था वहाँ पर देखो। The explosion blew out some bricks, brick walls and windows. The first floor was seriously damaged. Blew out मतलब जला दिया उसने कुछ या कुछ नुकसान पहुँचा दिया, है ना, किस चीज को, कुछ ब्रिक वॉल को एंड विंडोज को, है ना। The first floor was seriously damage, और पहला फ्लोर तो पूरी तरह से डैमेज हो गया था। क्यों? क्योंकि ब्लास्ट तो वहीं पर हुआ था फर्स्ट फ्लोर पे। ठीक है, आगे देखो, देखो अगला क्वेश्चन क्या है, who came to the rescue. ये नेक्स्ट क्वेश्चन है स्टूडेंट। रेस्क्यू मतलब लोगों की जान बचाने के लिए जो आते हैं लोग, है ना, वो कौन आया रेस्क्यू करने के लिए, लोगों को बचाने के लिए वहाँ से। आंसर देखो, द फायर फाइटर्स, है ना, वो लोग आए, फायर फाइटर्स आग बुझाने वाले, police I, and some local people came to the rescue, और जो लोकल पीपल थे आसपास के लोग, वे भी आए, है ना, उस लोगों को बचाने के लिए। How many were injured and killed, कितने लोग इंजर्ड थे, चोटिल थे, और कितने लोग मारे गए। आंसर देखो, twenty people were injured and three people were killed. बीस लोग क्या हो गए, चोटिल हो गए थे, और तीन पीपल तो मारे गए थे स्टूडेंट वहाँ पर, है ना। अगला क्वेश्चन है, what effect did the instance leave on your mind, है ना। इंस्टेंस मतलब वो जो वहाँ पर घटना हुई उस समय, उसी वक्त, आपके उस वक्त ने, उस इंस्टेंस ने, उस पल ने, है ना, आपके मन में क्या असर छोड़ा, है ना, आपके मन पर उस घटना का क्या प्रभाव पड़ा। आंसर देखो, after this incident I was extremely shocked, मैं बहुत ज़्यादा शॉक्ड था, है ना, ठीक है, एंड रियलाइज्ड, और मैंने ये रियलाइज किया that one can die at any moment of life, कि वन का मतलब है कोई भी, है ना, can die, कोई भी मर सकता है at any moment of life, अपने जिंदगी के किसी भी पल में किसी की भी जान जा सकती है, ठीक है, ये इसका मतलब है। यानी जी-, जीवन इतना स्टीडी नहीं है स्टूडेंट, कभी भी ये हम हमारी जान जा सकती है किसी भी घटना से, है ना। आंसर देखो, अगला क्वेश्चन क्या है, सेकंड का ए है ये। The word unsinkable has a prefix as well as suffix. Unsinkable, sinkable, sink का मतलब होता है स्टूडेंट डूबना, सिंक एक वर्ब है। इसके पहले मैंने अन लगा दिया स्टूडेंट, क्या लगा दिया, अन, और इसके आगे लगा दिया A B L E able. तो जो एबल जो सिंक के सामने लगा है स्टूडेंट, इसको क्या बोलते हैं स्टूडेंट, सफिक्स बोलते हैं, जो वर्ड के लास्ट में लगता है। और सिंक के पहले अन लगा दिया, ये क्या होता है, प्रीफिक्स होता है स्टूडेंट, है ना। तो एक प्रीफिक्स अन लग गया और एक सफिक्स एबल लग गया, तो सिंक वर्ड क्या बन गया, अनसिंकेबल, मतलब कभी ना डूबने वाला। तो ऐसे सफिक्स और प्रीफिक्स लगा देने से किसी वर्ड के मीनिंग चेंज हो जाते, कुछ नया वर्ड्स बन जाता, वर्ड बन जाता है ना। या तो अकेला सफिक्स भी लगा सकते हो, या फिर आप अकेला प्रीफिक्स भी लगा सकते हो, या फिर दोनों को भी लगा सकते हो किसी वर्ड के पास, है ना, और एक नया वर्ड बन जाएगा। ठीक हो, ठीक है, ऐसे ही कुछ है। तो, uh, give the root words of the following. और जो मेन वर्ड होता है जिसके आगे पीछे सफिक्स प्रीफिक्स लगाया जाता है, उस मेन वर्ड को ही रूट वर्ड कहा जाता है स्टूडेंट, ठीक है ना। अनसिंकेबल में सी-, uh, सिंक जो वर्ड है, सिंक, वो रूट वर्ड है। तो वैसे ही हमें यहाँ से रूट वर्ड फाइंड करना है स्टूडेंट, ठीक है। तो यहाँ पर अन तो एक क्या लग गया स्टूडेंट, प्रीफिक्स लग गया है, एबल सफिक्स लग गया, बचा क्या, कंफर्ट, तो कंफर्ट आपका रूट वर्ड है। वैसे ही अन हटा दो और नेस हटा दो तो हैप्पी, हैप्पी में ही तो हैप्पीनेस बनता है ना, नेस लगा दिए तो वाई का आई बन जाता है, हैप्पीनेस। हैप्पी रूट वर्ड है। यहाँ पर सेक्योर इन वर्ड है, सेक्योर से सिक्योरिटी बना, फिर उसी से इनसेक्योरिटी बन गया, इन लगा दिए तो। वैसे ही इन एक्यूरेसी में एक्यूरेट से ही तो एक्यूरेसी बना, और फिर इन लगा दिए तो इन एक्यूरेसी बना, तो मेन वर्ड एक्यूरेट है स्टूडेंट यहाँ पर, है ना, इसको रूट वर्ड कहते हैं। आगे देख लो इंडिपेंडेंस, देखो A N C E, E N C E जो एन है ना student, N E N C E, वो एक क्या है, सफिक्स है, और इन क्या है, प्रीफिक्स है। तो यहाँ पर डिपेंडेंट, डिपेंड, डिपेंड एक वर्ड है, डिपेंड बच गया तो डिपेंड ही आपका रूट वर्ड है। ई को हटा दो, ई और यहाँ पर ई आर को, तो मेल आपका जो है रूट वर्ड है ना। अन को हटा दो और ई एन को हटा दो तो लूज, लूज आपका रूट वर्ड है स्टूडेंट, ठीक है। तो सफिक्स और प्रीफिक्स को हटा के जो मेन वर्ड बचा है उसी को आपको लिखना है, जो कि क्या होता है आपका रूट वर्ड होता है। यहाँ पर एबल, एबल से ही तो एबिलिटी बना है ना, फिर वही डिस लगा दिया तो डिसेबिलिटी बना, तो रूट वर्ड तो एबल ही है, है ना। यहाँ पर अपीयर, अपीयर के बाद में ए एन सी ई लगा दिया तो अपीयरेंस बन गया, है ना, ए एन सी ई भी लगता है कई बार, ई एन सी ई भी लगता है ना। और यहाँ पर डिस लगा दिया तो डिसअपीयरेंस, तो मेन वर्ड तो अपीयर है। वैसे यहाँ पर फ्रेंड है, वैसे यहाँ पर एक्ट है, है ना, समझ में, फ्रेंड से ही तो फ्रेंडली बना और फिर अनफ्रेंडली बना, ठीक है ना। वैसे ही एक्ट लिखा हुआ है ना, तो एक्टिव है ना, आई वी ई भी तो एक सफिक्स होता है स्टूडेंट, है ना, तो एक्ट में आई वी ई लगा दिया तो एक्टिव बन गया, बन गया, फिर इन लगा दिया इसलिए इंटरैक्टिव बन गया, है ना, एक्ट में है। इंटर, इंटर एक क्या है इसमें प्रीफिक्स है, इंटर और आई वी ई, इसको हटा देना है तो एक्ट बच जाएगा, ठीक है।
इंट, हाँ यहाँ पर क्या है, अंडरस्टैंड है आपका मेन वर्ड, क्या है, अंडरस्टैंड। मिस हटा दो और I N G हटा दो, अंडरस्टैंड बन जाएगा, ठीक है। अब यहाँ क्या करना है आपको student, write two words each with the following prefix. In prefix मतलब जो वर्ड के पहले लगते हैं, पहले सामने सामने लगते हैं स्टूडेंट, उसको वो क्या बोलते हैं, प्रीफिक्स। तो प्रीफिक्स लगाना है और दो दो वर्ड बन जाएंगे। एंटी से एंटी सोशल बन जाएगा, एंटीऑक्सीडेंट बन जाएगा, ये सब सुने होंगे आपने सब, है ना। <coughs> वैसे एंटी ऐसा जो है ना वर्ड प्रीफिक्स जो आपका नेगेटिव वर्ड बना देता है ना, एंटोनिम बना देता है किसी शब्द का, है ना। सोशल का एंटोनिम एंटी सोशल बन गया, ऑक्सीडेंट का, अ, उल्टा हो गया एंटीऑक्सीडेंट, है ना। इस टाइप से आप एंटोनिम बना सकते हैं। डिस से भी एंटोनिम बनते हैं, नॉन से भी, है ना। तो काफ़ी वर्ड, अ, प्रीफिक्स और सफिक्स ऐसे होते हैं जो एंटोनिम बता दे, बना देते हैं ना। वैसे ही एंटीऑक्सीडेंट, यहाँ पर disrespectful, disappear, nonsense, non destructive, री से रीस्टार्ट, रिप्रेजेंट, इस टाइप के वर्ड बन गए, ठीक है। वैसे देखो यहाँ पर सी में write two words each with the following suffix, अब बस सफिक्स लगा देना है। जैसे फुल से ब्यूटीफुल, पावरफुल, सफिक्स मतलब जो आखिरी में लगते हैं, जैसे फुल और फुल लगा दिया मैंने तो बन गया ब्यूटीफुल पावरफुल। ओ यू एस लगाने से dangerous, luxurious, tasteless, useless, smartly और एंग्रीली, एल वाई से, ठीक है। आगे और कुछ नहीं है स्टूडेंट, ये चैप्टर यहीं खत्म होता है। अगर आपको ये लेक्चर पसंद आया होगा तो जरूर कमेंट करके बताइए और लाइक कर दीजिए स्टूडेंट, ठीक है। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि मेरी नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती चली जाए। Okay, thank you very much student, bye bye.